तो welcome back to new video. उम्मीद करते हैं आप सभी बहुत ही अच्छे होंगे। दोस्तों आपके सामने खड़ी हुई है brand new KTM Duke 250 का New Model, जो कि 2024 वाला वेरिएंट है। ये जो कलर ऑप्शन है दोस्तों अभी आपको कुछ दिन पहले ही देखने को मिला है और एक 2024 अपनी ड्यूक 250 आपके सामने खड़ी हुई है। दोस्तों आज के इस वीडियो में इस बाइक के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं, क्या प्राइस आती है, क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या बजट में इस बाइक को खरीद सकते हैं, सारी चीज़ें आपको मैं डिटेल में बताने वाला हूँ। सो I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग प्लस इंपॉर्टेंट होने वाली है। दोस्तों अगर आप 250 के बारे में जानना चाहते हैं, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा, डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके और आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं नई वाली ड्यूक 250 के प्राइस के बारे में, आपको ये क्या प्राइस देखने को मिलती है। अब जाहिर सी बात है यार, कोई भी चीज़ खरीदने वाले खरीदने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं कि हमारे पास पैसा कितना है। दोस्तों अपनी जो ड्यूक 250 है ना, ये आपको एक शोरूम प्राइस आती है लगभग टू लाख फोर्टी थाउजेंड, दो लाख चालीस हज़ार रुपये के आसपास की जो है ये आपको एक्स शोरूम प्राइस देखने को मिल जाती है। बात कर ले दोस्तों इस बाइक के On Road Price के बारे में, तो पहले आपको मैं क्लियर करना चाहूँगा, हर एक स्टेट एंड सिटी में On Road Price में थोड़ा सा डिफरेंस होता है, क्योंकि हर एक स्टेट के R T O and insurance charges में फ़र्क होता है। ये बाइक हमारे यहाँ रायपुर छत्तीसगढ़ में On Road Price आती है लगभग टू लाख एटी थाउजेंड, दो लाख अस्सी हज़ार रुपये की आपको ये हमारे यहाँ On Road Price देखने को मिल रही है। बाकी आप लोगों के सिटी एंड स्टेट में इसका क्या प्राइस अगर आपको पता हो तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चलिए रिव्यू में आते हैं। सबसे पहले दोस्तों नया कलर आपने अच्छी तरीके से देखा, यहाँ पे आपको ड्यूक की बैचिंग मिलती है, थोड़ा ब्लू डार्क ब्लू टाइप का ग्राफिक है ये कलर, और ये भी आप देख सकते हैं डार्क ब्लू टाइप का कंपनी ने टैंक दिया है। ये कलर ऑप्शन पहले हमें 390 में मिला था, बट अब KTM ने 250 में भी ये कलर दे दिया है। चलिए सबसे पहले आ जाते हैं दोस्तों इस बाइक की फ्रंट लाइट में। जैसे आप की ऑन करेंगे देखेंगे कि यहाँ पे आपको फ्रंट में सबसे पहले एलईडी जो डीआरएल लाइट है दोस्तों आपको इस बाइक में देखने को मिलती है, क्योंकि कंपनी ने काफ़ी अच्छी एलईडी डीआरएल लाइट इस बाइक में दी है। काफ़ी प्यारी लाइट है, ज़्यादा बड़ी भी नहीं है, ज़्यादा छोटी भी नहीं है, और ज़्यादा इतनी मतलब तामझाम मतलब एकदम हाईलाइट तो नहीं लगती छपरी जैसी, बट कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया है, ये तो मानना पड़ेगा। मेन लाइट में इसमें आपको फुली एलईडी लाइट मिलता है, मैं आपको पास मार के दिखाता हूँ। You can see company ने यहाँ पे फुली एलईडी लाइट दिया और इस लाइट की इल्यूमिनेशन एंड विजिबिलिटी बहुत तगड़ी है, आपको कोई भी एक्स्ट्रा फॉग लाइट लगाने की नीड नहीं पड़ेगी। एक लो बीम और एक हाई बीम है। जो टर्न सिग्नल लैम्प है वो भी दोस्तों आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिल जाता है। ठीक।
चलिए, अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के सस्पेंशन की तरफ। सस्पेंशन में दोस्तों इस बाइक में आपको फ्रंट में देख पा रहे हैं डब्ल्यू पी के 43 mm के एपेक्स, यानी कि एपेक्स वाले सस्पेंशन मिलते हैं। 43 mm के अप से डाउन सस्पेंशन है। सस्पेंशन की जो क्वालिटी दोस्तों आपको ड्यूक 250 में बहुत अच्छी देखने को मिलेगी। टायर साइज में फ्रंट में आपको वन वन जीरो सेवेंटी, एक सौ दस सत्तर के आसपास का जो टायर साइज है आपको फ्रंट में देखने को मिल जाता है। बात कर ले दोस्तों अब इस बाइक के ब्रेकिंग के बारे में। दोस्तों ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में इस बाइक में आपको बता दूं सबसे पहले डुअल चैनल एंटी लॉक जो ब्रेकिंग सिस्टम है वो आपको इस बाइक में देखने को मिलता है। जी दोस्तों एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। एंड अगर बात कर ले दोस्तों इस बाइक के प्लेट साइज़ के बारे में, तो प्लेट साइज़ में दोस्तों आपको बता दूं फ्रंट में 320 mm के आसपास की जो प्लेट साइज़ है वो आपको इस बाइक में फ्रंट में देखने को मिल जाती है, 320 mm। बाई ब्रेक के कैलिपर मिलते हैं जो कि फोर पिस्टन कैलिपर आपको इस बाइक में मिलेंगे। अब चलते हैं दोस्तों इस बाइक के इंजन स्पेसिफिकेशन की तरफ, जो कि इस बाइक का सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है। दोस्तों 250 में आपको इंजन टाइप में 249.07 सीसी का एल सी फोर से liquid cool single cylinder four stroke जो इंजन है वो हमें ड्यूक 250 में देखने को मिलता है। बात कर ले इसके पावर एंड टॉर्क के बारे में। दोस्तों ये जो बाइक है मैक्सिमम पावर में आपको लगभग 31 पीएस का पावर जनरेट करके देती है एंड 25 के आसपास का जो टॉर्क है वो हमें इस बाइक में देखने को मिल जाता है। यानी कि दोस्तों इस बाइक में आपको जो पावर एंड जो टॉर्क है ना भाई वो बहुत अच्छा देखने को मिल रहा है, जो कि मेरे हिसाब से दोस्तों कोई और 250 में आपको इतनी पावर नहीं मिलती जितनी पावर आपको ये बाइक ऑफर करती है। ठीक, कूलिंग सिस्टम इसमें आपको लिक्विड कूल इंजन मिलेगा। देख पा रहे हैं कंपनी ने यहाँ पे राउंड में रेडिएटर दिया है, जो कि काफ़ी अच्छा रेडिएटर कंपनी ने यहाँ पे ऑफर किया हुआ है। वही दोस्तों आप लोगों को बता दूँ इसमें आप लोगों को फ्यूल सिस्टम में एफआई देखने को मिलता है, जिसे फ्यूल इंजेक्टर भी कहते हैं। इसकी बोर साइज 72 mm है, स्ट्रोक साइज 61.1 mm के आसपास का मिलता है। इसमें आपको राइड बाय वायर भी मिलेगा, इसमें आपको क्विक शिफ्टर भी मिलता है, इसमें आप लोगों को स्लीपर क्लच भी देखने को मिलेगा। यानी कि जो इंजन है उसमें सारी न्यू टेक्नोलॉजी आपको देखने को मिल रही है, परफॉर्मेंस की तो आपको तगड़ी देखने को मिलती ही मिलती है। और इसमें आपको E twenty B S six norm जो इंजन है वो भी आपको इसमें देखने को मिलेगा, यानी कि लेटेस्ट मैन्युफैक्चरिंग बाइक हमें ये मिल रही है। सो ये तो दोस्तों इस बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन, जैसे आपने देखा कि इस बाइक में आपको एक बहुत बेहतरीन और बहुत अच्छा सा जो इंजन है वो आपको इस बाइक में देखने को मिल जाता है। चलिए बात कर ले दोस्तों अब इस बाइक के Mileage एंड परफॉर्मेंस के बारे में। ज़ाहिर सी बात है अगर गाड़ी चला रहे तो भैया Mileage और हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। दोस्तों आपको बता दूं ये बाइक मिनिमम आपको Mileage निकाल कर दे रही है लगभग थर्टी के आसपास का Mileage जो ये ऑफर करेगी, depending on riding skill. Zero to hundred पे दोस्तों इस बाइक को लगभग दस, आ, दस नहीं आठ सेकंड लगते हैं। टॉप स्पीड आपको इसकी लगभग 150 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड मिल जाती है।
अब आते हैं रियर प्रोफाइल में। दोस्तों रियर में सबसे पहले अब इसके सस्पेंशन देखिए। यहाँ पे आपको डब्ल्यू पी के एपेक्स वाले सस्पेंशन मिलते हैं, बट ये साइड माउंटेड सस्पेंशन है जी, इसको माउंट किया कंपनी ने साइड में, ताकि दोस्तों साइड में इसलिए कि इसके जो ग्राउंड क्लियरेंस है वो बढ़ाया जा सके और सीट हाइट कम की जा सके, इसलिए इसे साइड माउंटेड सस्पेंशन कंपनी ने दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको बता दूं, यहाँ पे आपको जो एग्जॉस्ट है आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट मिलता है। देखिए कंपनी ने अंडर बेली जो एग्जॉस्ट है इसमें दिया हुआ है। टायर साइज में रियर में 150 60 के टायर साइज आपको इसमें रियर में मिलेंगे। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, ब्रेकिंग में स्पेशल फीचर में दोस्तों इस बाइक में आपको बता दिया मैंने डुअल चैनल एबीएस मिलता है, यानी कि front ABS and rear ABS दोनों काम करेगा। इसमें आपको रियर में 230 mm की डिस्क प्लेट देखने को मिलती है, ठीक। प्लस यहाँ पे आप देख पा रहे हैं जो बाइब्रे के कैलिपर है वो आपको यहाँ पे देखने को मिलेंगे, सिंगल पिस्टन कैलिपर है, बट ब्रेकिंग इसकी जो आपको बहुत ही तगड़ी देखने को मिल जाएगी। ये आपके रियर फुट रेस्ट, ये आपके rider foot rest. Tail light आपको दिखाता हूँ, कैन सी टेल लाइट आपको यहाँ पे एलईडी देखने को मिलेगी। कंपनी ने काफ़ी अच्छी जो टेल लाइट है दोस्तों इस बाइक में ऑफर किया हुआ है, देख पा रहे हैं टेल लाइट बहुत अच्छे मिलती है। टायर साइज में दोस्तों आप देख पा रहे हैं, ये टायर साइज बोलता हूँ, सीट में आप देख पा रहे हैं यहाँ पे आपको इसमें स्प्लिट सीट देखने को मिलता है, वन एंड टू दो पार्ट में सीट है। सीट की जो फोम क्वालिटी दोस्तों वो भी आपको इस बाइक में बहुत अच्छी देखने को मिल जाएगी। अब चलते हैं टैंक की तरफ। ये टैंक का डिज़ाइन काफ़ी अच्छा मिलेगा। स्पीडोमीटर, तो फाइनली दोस्तों अब आपको ड्यूक 250 में एलसीडी पैनल देखने को मिलता है, जिसका वेट काफ़ी दिनों से किया जा रहा था। कंपनी ने फाइनली दोस्तों इसमें एलसीडी पैनल दे दिया है, जिसमें आपको फीचर काफ़ी मिलेंगे। देख रहे हैं ये क्लॉक है, ये आपका गियर इंडिकेटर है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये आरपीएम है, ठीक है, जिसे हम टेकोमीटर भी कहते हैं दोस्तों। यहाँ पे फ्यूल इंडिकेटर है, इसमें इंजन टेम्परेचर का तीन दो चीज़ तीन चीज़ दिखाती है, लो मीडियम हाई, ठीक। यहाँ पे ओडोमीटर है, ये रियर एबीएस दिखा रहा है। ये स्पीडोमीटर कंट्रोलर है, जिससे आप यहाँ पे फीचर का यूज़ कर सकते हैं। इसमें बहुत ज़्यादा फीचर है, ठीक है। सबसे पहले एबीएस में road and super moto set है। बाइक इन्फो में engine temperature, range, battery, odo, service, warning, trip info, trip one, trip B, उसके बाद ऑडियो प्लेयर है, लैप टाइमर है, लैप टाइमर के बाद सेटिंग्स है, जिसमें आपको favourites, quick selector, connectivity, quick shifter, shift light, clock and date, unit, extra function, सारे फीचर मिलेंगे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं स्पीडोमीटर का कितना सुपर हो गया है। स्विचेस में ये पास स्विच, ये हजार्ड का स्विच, उसके speedometer controller, turn single F on, engine की सीज और एक सेल्फ स्विच आपको बाइक में मिलेगा। प्लस आपको यहाँ पे डोमिनार वाले मिरर देखने को मिल जाते हैं। चलिए बात करें डिमेंशन एंड कैपेसिटी के बारे में। दोस्तों इस बाइक की जो ओवरऑल लेंथ है वो आपको देखने को मिलेगी 2026 mm की, ओवरऑल विड्थ है 836 mm की, ओवरऑल हाइट है 1267 mm का, ग्राउंड क्लियरेंस है 176 mm का, सीट हाइट है 800 mm की, व्हील बेस इसका आपको तेरह सौ सत्तावन mm plus fuel tank capacity आपको 15 लीटर के आसपास की देखने को मिल जाता है। सो दोस्तों brand new KTM Duke 250 का डिटेल स्पेसिफिकेशन रिव्यू। अब दोस्तों आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये बाइक कैसे लगती है। बाइक बहुत अच्छी है, बाकी 250 तो 250 आपको कैसे लगी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।